गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स, स्वागत है थोड़ा थोड़े अपने चैनल लाइट हाउस ओफ मैध देविच हाँजे बच्चे आज असी करांगे LPP means linear programming problem दे MCQs बच्चे जड़े स्टुडेंट्स ने हले तक मेरी पिछली वीडियो नहीं देखी जी दे विच की असी LPP दे सारे concepts नो detail दे विच समझया सी तब प्लीज पहलाओ हो LPP दे वो concepts वाली वीडियो ज़रूर देख के ओन फिर ही थोनों सारे MCQs समझ आनगे तब बच्चे गल्पक किया है कि पिछले वाद तो ही Master Cater दे एक्जाम विच दो मार्क्स दे questions सानू LPP दे जरूर आ रहे हैं तो जो बहुत ही जियतत होनों स्किप नहीं करने चाहिए हां जी तो तुसी यह सारे MCQs मेरे नाल जरूर करना एंड तक तब पहला question देख देयां असी बच्चे यह Master Cater दा question है यह आया हो यह Master Cater दे विच दी अब्जेक्टिव function of a linear programming problem is की हुंद है एक polynomial हुंद है एक equation हुंद है जा इन equation हुंद है जा नन अफ तीस देखो बच्चे equation ते इन equation दी गल समझते हैं ओ की हुंद है एक्वेशन जे मालो 3x plus 2y जे एथे equals to 0 है जा ग्रेटर दैन equals to 0 है greater than equals to 0 है less than equals to 0 है कुछ भी यह में दा साइन पाया होया है दैन उसनों equation ता इनना नों इन equation गोल देयां चीक है बट्थोन याद हो वे objective function देविच ता असे maximum कर देयां जा minimum कर देयां z equals to कुछ भी 3x plus 2y वो थे equals to 0 0 कुछ नहीं लिखया हुंद है देर्फोर किये होएगा अपने कोले यह है polynomial clear next question वाल देख देयां next question भी साड़ा की हैगा master cater दा question है ठीक है जी if x plus y less than equals to 2 and x greater than equals to 0 y greater than equals to 0 means यह सानो constraints जे देते then point at which maximum value of 3x plus 2y is obtained at ता यह साड़े कोल objective function clear तो केर दे केड़े point ते सानो maximum value मिलेगी ता तुसी की करना देखो छोटा जा एक परी तुसी graph ड्रा कर ले ना x so y जल्दी जल्दी हो जानदा है ग्राफ easy जा ग्राफ दिता है तो उसे सिर्फ एक की equation ड्रा करनी है x plus y equals to 2 x दी value जोदो 0 रखी ता y दी value किया जेगी 2 ता point सानों मिल गया 0 2 ठीक है जोदो y दी value 0 रखी ता अपने कोले मिल जेगा point 20 ता इथी आपने कोले माल लेने a point हैगा 20 a point हैगा 0 2 ता इनना दोनों points ते ही सानों किते maximum value मिल सकती है छीक है उनना ते अपा चेक कर लेने उसनों objective function दे विच पुट करो ठीक है जोदो आज सी 2 0 पुट किता 2 0 पुट किता x दी value 2 पुट किती 3 इन्टो 2 प्लस y दी value 0 means 6 ता maximum value सानों मिल रही है गया 6 ता 4 ते 6 दे विच हुआ डागेडा 6 इदा मतला maximum value सानों मिलेगी 2 0 point ते ता answer सादे कोले होएगा c option clear now next आज थर्ड question ते for the constraints of a linear optimizing function linear optimizing function means LPP दा question यह है z equals to 3x plus 2y given by अपने कोले यहाच किया 4 constraints दे रहेते x plus y greater than equals to 3x plus 5y less than equals to 15 between x greater than equals to 0 and y greater than equals to 0 हांजी ओत्तिन नहीं की क्यों है there are two feasible reasons there are infinite many feasible reasons there is no feasible reason and none हांजी हुन देखो two feasible reasons था हो अनी साक्ड़ नो satisfy करदा feasible reason 1 की आंदा infinite reason feasible reasons भी नहीं आ साक्ड़ ना हुन 3rd ते 4th option दे विच चेक करना है ता उस दे लिए देखो बच्चे इनन equations नो में draw किता होया equations नो x plus y equals to 8 x plus y equals to 8 नो में draw किता है ता अपने कोले यह आगे x plus y x plus y greater than equals to 8 ठीक है जी ता x plus y greater than equals to 8 ता greater than the sign है ता इस दे लिए अपने कोले right portion आईगा clear दूसरी equation सी 3x plus 3x plus 5y equals greater than sorry less than equals to 15 3x plus 5y नो में draw किता line अपने कोले this one बनगी less than equals to 50 यह निच्छी वाला रिजन हागिया हुन देखो इस दो प्रवाला रिजन है इस दा निच्छी वाला रिजन है तो दोना दा कोई common reason नहीं आ रहे है क्लिए अपने कोले solution ओथे exist कर दा हूंगा जोदो अपने कोले जित्थे common reason होवे उने इत्थे common reason नहीं है therefore अपने कोले की answer मिलेगा there is no feasible reason means c answer मिलेगा ठीक है जी नाव आजो example 4 थे if the number of available constraints is 3 number of available constraints ने 10 and the number of parameters to be optimized is 4 then the objective function can be optimized the constraints are short in number the solution is problem oriented and none of this देखो question नो समच देया बच्चे question किया if the number of available constraints is 3 number of constraints ने अपने को एथे शर्था नितिंगो जे में मालो x greater than equals to 0 y greater than equals to 0 z greater than equals to 0 तेन constraints देते ठीक है जी and the number of parameters to be optimized is 4 number of parameters means decision variables x y z w ठीक है जी ता एक ही अपने कोले हैगे ने 4 जी अपने कोले decision variables 4 ने constraints 3 ने clear ता अशी किया एसनू कुछ भी solve नहीं कार सकदे the constraints are short in number कटो का take a constraint ता होर चाहिए इसी ना the constraints are short in number clear then fifth question the graph of x less than equals to 2 and y greater than equals to 2 will be situated in this now x less than equals to 2 x equals to 2 the line this x less than equals to 2 ता उस दे खब्बे हास पासे वाला हिस्सा लेना ठीक है जी left side line आपा clear y greater than equals to 2 y greater than equals to ता उस दे आपा right side उपर वाला हिस्स लेना ता दोना दा common reason की बढ़ेंगा this one ठीक है जी ता एकड़ा आगया second ते third quadrant first ते second quadrant दे विच आ रहे है ठीक है ता answer आएगा आपने कोले a first and second quadrant clear then उसको बाद आगया आपने कोले sixth question the feasible solution of a LPP belongs to feasible solution किसनों बिलॉंग करदा हूंदा बच्चे में तुनूं पहलना भी दस है के feasible solution हमेशा ही first quadrant नों बिलॉंग करदा हूंदा है हाँ जी next आगया आपना seventh question the necessary condition for third quadrant region in xy plane is third quadrant केड़ा हूंदा अपने कोले this one first quadrant, second quadrant, third quadrant and fourth quadrant ठीक है जी उसदे लिखिये क्या x greater than equals to greater than 0, y less than 0, x less than 0, y less than 0, x less than 0, y greater than 0, x less than 0, y greater than 0, x less than 0, y equals to 0 क्यादा reason आएगा देखो अपने कोले बच्चे third एह हूंदा है अपने कोले a line हूं दिया x negative, a line हूं दिया y negative, x less than 0, y less than 0, y less than 0, इसनो satisfy करेगा हाँ जी next question है साथे कोले for the following feasible reason the linear constraints are हाँ जी ए feasible reason है दिया अपने कोले इन्हों ये figure दिती हो ये ड्राह करके दिती हो ये उन्हों किया के linear constraints केडे बराणगे देखो पहले गलता बच्चे x greater than equals to 0, y greater than equals to 0, इता आएगा ये तिन्नों options देविछ दिता होया आपने कोले इक line दिती है x plus 2y equals to 12 and 3x plus 3y equals to 11 हुन आपने ये देखना कि इन्हों ते greater than the sign आएगा के less than the sign आएगा बच्चे में तुम देखो याद हो वे ता में तुमनों पिछली वीडियो दे विच भी दस्या सी कि जे अपने कोले सब किते plus plus होवे देन तुसी देखना की देखना सिरफ जे अपने कोले line रा किती है ता greater than the equals to the sign है तो तुसी युष दा सज्जा पासा लेना है जे अपने कोले less than equals to the sign है ता खबबा पासे लेना हांजी होन एस line देखो x plus 2y equals to 12 डे अने कोले सज्जा पासा थे तो इतनि मतलब greater than equals to the sign है अएका clear एज देना उसी greater than the sign देखना है दूसी एण X plus 3y equals to 11 इस दापासे सज्जा से ले जेए ता एछ देनुख है तुसी greater than equals to the sign है तो दोन्स दे लई greater than equals two, greater than equals two, तो दोन्ना दे आदर दे greater than equals two, सार्यां दे greater than equals two means, ये option अपने कोले सै नैफ्ट होएगी, clear? 9th question, the value of objective function is maximum under linear constraints. कदं होएगी maximum value अपने कोले objective function दे? At the centre of the feasible region, centre which होएगी feasible region दे? 00 ते होएगी, at any vertex of feasible region. फीजिबल रिजन दे किसे वर्टेक्स ते होएगी, दी वर्टेक्स विच इस एट मैक्सिमम डिस्टेंस फॉर्म 00, बिल्कुल सही, देखो बचे, अपने कोले X, 0, Y, ता माल लेने अपने कोले ठीक है जी, कुछ एमेदा सी, दो, अपने कोले अपने कोले देखो, 00, ते नहीं मिल सकदा, किसे एक वर्टेक्स ते मिल सकदा, एनी वर्टेक्स ते मिल सकदा, clear, बट जो इनना विचो बेस्ट ऑप्षिन की होएगी, अपने कोले जो maximum value होएगी, जो origin तो distance सब तो ज्यादा दूरीती होएगी, ते आपने कोले D आएगी, मालो ए दूरीती है, ते आपने कोले D option is देविचे, सही आएगे, जो आपने कोले maximum value होएगी, वो किते मिल सकदा, the vertex which is at maximum distance from 0, 0, 10th, the solution set of the equation, 2x plus y greater than 5 is, की होएगा, solution set, half plane that contains the origin, half plane, open half plane not containing the origin, whole xy plane except the points lying on the line, ठीक है जी, none of this, पहली गालता half plane नों समझने है, half plane की होँँद है, बच्चे, जे आपने कोले आहल लाइन ड्रा करिए, 2x plus y equals to 5 नों ड्रा करिए, ता x the value 0 रखी, ता y the value किया जाएगी, y equals to 5, ठीक है जी, ता ये अपने कोले 0, 5 point आएगा, जे अपने कोले y the value 0 रखी, ता y 5 by 2 equals to 2.5 point आएगा, ता ये point मिलेगा, अपने कोले 0, 2.5, sorry, 2.5 ते 0, sorry, मैं किता y the value 0 रखेंगे, ता x the value आएगी, 2.50, एथे माले ने 2.50 है, ता y the point माले ने 0, 5 है, इनना दोना नों जॉइन किता था, हाँ जी, half plane क्यों होएगा, एस line तो y the value 1 half plane है, its line तो y the value 1 half plane है, पूरा plane हूं दा full plane, means line तो एक side वाला, 1 half plane, line तो दूसरी side वाला अपने कोले, दूसरा half plane होएगा, ठीक है जी, हाँ जी, होण उनना ने कि पूछया, half plane that contains the origin, तो देखो, origin विएस equation दे विछ पुट करो, ता satisfy कर दा, x the value 0, put करो, y the value 0, put करो, 0 greater than 5, not satisfied, हाई option नहीं आएगी, open half plane not containing the origin, ठीक है जी, 0 जे पुट कर दे है, ठीक है जी, ता उसनु contain नहीं कर दा न, यह option सही होएगी, whole xy plane except the points lying on the line, x plus y, x2x plus y equals to 5, यह option विए गलत होएगी, none of this नहीं आएगी आशकला, अलाएंध question, objective function of a LPP is की हुंदा, objective function, एक चंस्तेंट हुंदा नहीं हुंदा जी, function to be optimized, our relation between the variables, none of this relation between the variables नहीं, यह function to be जिसनो असी optimize कर रहा हूं, ता भी option इसने विच सही आएगी, 12th question, if the constraints in linear programming problem are changed, constraints नो जे change कर देता, जावे मिन शर्ता नो असे change कर देता, the problem is to be re-evaluated, solution is not defined, the objective function has to be modified, the change in constraints is ignored, हाँ जी बच्चे असी सिर्फ किया constraints नो चेंज कीता, ता objective function असी ओस constraints नो लेके दुबारा तो find करांगे, means किया दुबारा तो असी question नो solve करांगे, the problem is to be re-evaluated, now next, question है साढ़े कोले 13, feasible reason is the set of points which satisfy the objective functions, sum of given constraints, all of given constraints, none of these, the feasible reason बच्चे ओ हो हुंदा है कि जड़े सारे सारे constraints नो satisfy करदा हुंदा है, ता means किया आएगा अपने कोले C option आएगा, 14th, of all the points of a feasible reason, for maximum और minimum of objective function, the point lies, क्यों हुंदा है, inside the feasible reason, at the boundary line of the feasible reason, vertex points of the boundary of the feasible reason, none of these, हाँ जीसना बच्चे की मतलब है, कि जड़े से maximum ज़े minimum value find करनी objective function दी, ता सानु feasible reason दे केड़े points दे सानु maximum ज़े minimum value मिल दिया, ता बच्चे सानु पता है, सानु की corner points दे मिल दा है, ता ओकिया vertex points दे of the boundary of the feasible reason, आँसर एश्पे बिचाएगा सानु C, होप सो बच्चे थोनु ये सारे questions समझ आ गई हुंगी, ते ये तुसी 4 topics नू मेरे नाल solve करना चांदे हो, MasterCator दी त्यारी मेरे नाल करना चांदे हो, ता तुसी मेरे चैनल नू सब्सक्राइब करो, ते नाल ही बेल आइकन नू प्लेस जुरू करो, ता जो थोनू एसे तरह ही topics, दे concepts ते उनना दे नाल जुड़े हो है MCQs, मिल दे रहें ते थोड़ा MasterCator राबदी किर्पा दे नाल क्लियर हो जावे, Thank you!